तो चलिए स्टार्ट करते हैं आधार रेखा मूल्यांकन भाग दो। तो स्टूडेंट देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। आठ सौ उन्यासी के बाद क्या आता है? आठ सौ अस्सी, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी और आठ सौ पचासी। दो हज़ार चार सौ तीन के बाद आएगा दो हज़ार चार सौ चार चार सौ पाँच, चार सौ छः, चार सौ सात, ये छः स्टूडेंट ध्यान रखिएगा। चार सौ आठ और चार सौ नौ, फिर चार सौ दस। देखिए, अगला देखिए, इस बॉक्स में क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स? तो देखिए, ये ज़ीरो है, ये एक है, तो भाग कितने हैं? एक, दो, तीन, चार भाग हैं। तो ये कौन सा है स्टूडेंट्स? एक, दो, तीन, तो मतलब कि तीसरे में है, तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स? ये हो जाएगा तीन बट्टा चार। ठीक है, ये तीन बट्टा चार लिख देंगे यहाँ पे आप बॉक्स में। अगले देखिए, सबसे बड़ी संख्या पर गोला लगाना है छः सौ पैंतीस और यहाँ पे हो जाएगी नौ सौ तिरासी। आरोही क्रम में लिखेंगे, आरोही मतलब छोटे से बड़ा, सबसे छोटा आ जाएगा तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौहत्तर, पाँच सौ नवासी, फिर छः सौ अड़तीस, आठ सौ छियालीस, नौ सौ छियालीस। ठीक है, अगला देखिए, सबसे बड़ा कौन, सबसे छोटा कौन सा है? दो हज़ार चार सौ तिरसठ, फिर इससे बड़ा अट्ठाईस सौ छप्पन, फिर तियालीस सौ छब्बीस, छियालीस सौ तेईस, फिर पाँच हज़ार छः सौ बत्तीस, फिर आठ हज़ार चार सौ तेईस। देखिए छोटा कौन है, बड़ा कौन है, बराबर कौन है बताना है। देखिए इन दोनों में तीन बट्टे चार बड़ा है, इनमें तीन बट्टे पाँच बड़ा है, ये दोनों बराबर हैं क्योंकि इसको आप दो से काटेंगे तीन बट्टे चार ही आ जाएगा, तो बराबर है स्टूडेंट्स ये। अगला देखिए, निम्नलिखित संख्याओं में अंकों में लिखना है। चार सौ चौबीस को इस प्रकार लिखा जाता है, आठ हज़ार छप्पन को शब्दों में इस प्रकार लिखा जाता है। दी गई संख्या में पाँच का स्थानीय मान लिखना है। देखिए पाँच ये रहा, पाँच ही आ जाएगा, पाँच है, पाँच के बीच तीन संख्या है, तीन जीरो लगा देंगे तो पाँच हज़ार हो जाएगा। दो बट्टे पाँच को संख्या रेखा पर ये एक हो गया, ये दो हो गया, दो बट्टे पाँच को यहाँ पे लिख देंगे। अगला है, दी गई संख्या को विस्तारित रूप में लिखेंगे। आठ सौ छियालीस, तो आठ आठ सौ प्लस चालीस प्लस छः, दो हज़ार छप्पन, दो हज़ार प्लस पचास प्लस छः। अंकों की पुनरावृत्ति किए बिना पाँच छः जीरो नौ में सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनानी है। सबसे छोटी बनेगी हमारी पाँच हज़ार उनहत्तर, सबसे बड़ी बनेगी नौ हज़ार छः सौ पचास। छायांकित भाग को देखकर भिन्न बनाना है। देखिए एक छायांकित है, एक के ऊपर लिख दिया, कुल कितने भाग है, चार लिख दिया, चार नीचे। देखिए छायांकित कितने हैं, चार, और कुल भाग आठ है, चार बट्टे आठ। संख्याओं की समझ जोड़ना है स्टूडेंट, जोड़ेंगे एक हज़ार छत्तीस आएगा, घटाएंगे क्या आ जाएगा तीन सौ छब्बीस, गुना करेंगे चौबीस नब्बे दो सौ सोलह। रिक्तानुक पूर्ति करनी है, जोड़ेंगे ग्यारह छत्तीस, चार सौ इक्कीस में क्या जोड़ें कि नौ सौ छियालीस बन जाए, नौ सौ छियालीस चार सौ इक्कीस घटाएंगे क्या आ जाएगा पाँच सौ पच्चीस। अब देखिए इसमें से इसको घटाएंगे तो दो सौ छियालीस आना चाहिए, तो स्टूडेंट्स पाँच सौ छियालीस में से दो सौ छियालीस को घटा दीजिए, पाँच सौ सड़सठ को तीन, दो सौ छियालीस को घटाएँगे, तीन सौ इक्कीस उत्तर आ जाएगा। अगला देखिए, हल करना है। तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या में अंतर बताना है। तीन अंकों की सबसे छोटी बड़ी संख्या होती है हमारी नौ सौ निन्यानवे और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है हज़ार। दोनों का अंतर क्या आ जाएगा? एक। देखिए, अगला है, एक गाँव में आठ सौ सत्तासी पुरुष और आठ सौ छियानवे महिलाएँ हैं तो कुल कितनी महिला पुरुष हुए गाँव में? दोनों को जोड़ देंगे, सत्रह सौ तिरासी उत्तर आ जाएगा। पाँच पेन पच्चीस रुपये के आते हैं तो एक पेन तो बताइए दस पेन कितने के आएँगे? पहले एक पेन का मूल्य निकालेंगे, क्योंकि पाँच पेन पच्चीस के हैं तो पच्चीस भाग पाँच, एक पेन का मूल्य आ गया पाँच। दस का क्या हो जाएगा? पाँच गुना दस, पचास रुपये। अगला देखिए स्टूडेंट्स, हल करना है। अड़तालीस भाग छः, आठ आएगा। तीन बटे चार का तुल्य भिन्न, दो, ऊपर नीचे दो से गुना कर दीजिए, छः बटे आठ आ जाएगा। पाँच का गुना जो जाएगा, दस। देखिए, आकृति के स्थान पर हमें समझ बतानी है। चांदी की सहायता से निम्न कोणों को आप माप के देखेंगे। साठ, नब्बे, एक सौ बीस। चांदी की सहायता से हमें बताना है, साठ डिग्री का कोण बनाएँगे, पिचहत्तर का बनाएँगे, एक सौ बीस का बनाएँगे स्टूडेंट्स। अगला देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे। वर्ग में भुजाओं की संख्या चार होती है। पाँच सौ रुपये के नोट में आकृतियों में शीर्ष व भुजाओं की संख्या, भुजाएँ चार, कोने भी चार होते हैं। पासे में पृष्ठ बारह होते हैं, कोने आठ होते हैं। सत्य असत्य बताएँगे। वह कोण जो दो समकोण के बराबर होता है, सरल कोण होता है, बिल्कुल सत्य है। समकोण की माप नब्बे से अधिक होती है, बिल्कुल गलत हो जाएगा तो असत्य लिखेंगे। अधिक कोण एक समकोण के बराबर होता है, असत्य हो जाएगा। अगला है रिक्त स्थानों की समझ, मतलब कि मापन की समझ, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पाँच हज़ार किलोग्राम, सॉरी पाँच किलोग्राम पाँच हज़ार ग्राम होता है। छः हज़ार दो सौ ग्राम छः किलोग्राम दो सौ पचास ग्राम होता है। दो सौ तीन बट्टे चार किलोग्राम दो हज़ार सात सौ पचास ग्राम होता है। अगला है रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे। दो किलोमीटर होता है हमारा दो हज़ार मीटर, एक हज़ार एक सौ ग्यारह मिलीमीटर होता है, एक सौ ग्यारह सेंटीमीटर और एक मिलीमीटर, सवा दो मीटर दो हज़ार सात सौ पचास मिलीमीटर। अगला देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे। चार घंटे होते हैं दो सौ चालीस मिनट के बराबर, साठ से गुना कर दीजिए। एक सौ साठ सेकंड दो मिनट और चालीस सेकंड होते हैं, पौने दो घंटे एक सौ पाँच मिनट होते हैं। देखिए परिमाप ज्ञात करना है निम्न आकृतियों का, सभी को जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा चौदह, सभी को जोड़ेंगे चौदह, सभी को जोड़ेंगे तीस सेंटीमीटर। आंकड़ों प्रबंधन का समझ बताना है हमें, संख्या को टैली चिन्ह बनाना है, चार का टैली चिन्ह एक दो तीन चार, चार डंडे, सात का एक दो तीन चार पाँच, जो पांचवा डंडा होता है स्टूडेंट्स वो क्रॉस करते हैं, हमेशा ध्यान रखना है, पाँच छः और सात, ठीक है। तेरह का टैली चिन्ह, ये पाँच पाँच के दो सेट और तीन अलग से, ठीक है।
अगला देखिए, नीचे दिए गए पैटर्न को आगे, एक सीधा फिर तिरछा हुआ, फिर बढ़ते जा रहे हैं, देखिए तीन, ये चार हो गए, ये सीधा बनाएँगे, लेकिन कितने बनाएँगे? पाँच, ये तिरछे हो जाएँगे, छः डंडे बनाने हैं आपको तिरछे। फिर देखिए अट्ठारह से तेईस हुआ, तेईस से अट्ठाईस, अट्ठाईस से तैंतीस, हर बार पाँच जुड़ रहा है, पाँच जोड़ेंगे अड़तीस आएगा, पाँच जोड़ेंगे तैंतालीस आएगा। आठ सोलह चौबीस बत्तीस, आठ का पड़ा चल रहा है, चालीस आ जाएगा, यहाँ अड़तालीस आ जाएगा स्टूडेंट्स। अगला देखिए, पैटर्न पहचान कर खाली स्थान बढ़ना है। दो और चार को जोड़ा छः आया, चार और छः को जोड़ा दस, छः और आठ को जोड़ा चौदह, छः और दस को जोड़ा सोलह, दस और चौदह को जोड़ा चौबीस, इन दोनों को जोड़ेंगे चालीस। इसी प्रकार से इन दोनों को जोड़ा आठ, इन दोनों को जोड़ा दस, इन दोनों को जोड़ा सोलह, इन दोनों को जोड़ा अट्ठारह, इन दोनों को जोड़ा छियालीस, सॉरी छब्बीस, और अट्ठारह और छब्बीस को जोड़ा तो चौवालीस। अब देखिए इसमें गुना हो रहा है, दो गुना तीन छः, तीन गुना चार बारह, चार गुना तीन बीस, छः गुना बारह बहत्तर और बारह गुना बीस दो सौ चालीस, दो सौ चालीस गुना बहत्तर सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी। अगला देखिए बीसवां प्रश्न, दूध का व्यवसाय करने वाले कुछ परिवारों में पालतू पशुओं की संख्या है जो निम्न प्रकार से है। तो हमें पहले तो ये टेलीमार्क और एक सारणी को प्रदर्शित करना है। तो पशुओं की संख्या लिख देंगे एक तरफ जो ऑलरेडी लिखी हुई है। फिर टेलीमार्क दो कितनी बार है, देखिए एक बार, दो, तीन और चार, तो चार आ गए डंडे, चार संख्या हो गई। तीन, तीन कितनी बार है, एक दो और तीन, तीन बार है, तीन लिखेंगे। चार, चार बार है, तीन बार है, सॉरी तीन डंडे। पाँच, पाँच, तीन बार है, तीन डंडे। छः दो बार है, एक और दो, तो दो डंडे, दो टैली मार्क बनाएंगे और परिवार की संख्या भी दो हो जाएगी। तो दो पशु रखने वाले परिवारों की संख्या कितनी है, देखिए चार है, चार उत्तर हो जाएगा। पाँच से कम पशु रखने वालों की संख्या कितनी है, देखिए पाँच यहाँ तक है, पाँच से कम सभी को जोड़ देंगे, चार प्लस तीन प्लस तीन मतलब कि दस। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आधार रेखा मूल्यांकन भाग दो। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। फिर भी कोई आपको दिक्कत आती है कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। जुड़ रही है चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।